Oscar 2024 में मच गया बवाल। आखिर नाम लेने से पहले क्यों झिझक रहे थे होस्ट जिम्मी? जिम की इस बात पर ठहाकों से झूम उठा ऑडिटोरियम। Oscars 2024 के स्टेज पर जब john cena बिना कपड़ों के पहुंचे तो हर कोई दंग रह गया। वो पहले झिझक रहे थे, फिर होस्ट ने उनकी मदद की। होस्ट ने जैसे ही उन्हें स्टेज पर बुलाया, ये एक चर्चा का विषय बन चुका था। Oscars के स्टेज पर कुछ ऐसा हुआ जो लंबे वक्त तक हर किसी को याद रहेगा। होस्ट जिम्मी किमेल ने जब हिंट दिया कि स्टेज पर कोई नेक्ड आने वाला है तो वहां मौजूद सारे लोग हंस पड़े। उनके पीछे जिम दिखाए गए। जिम बिना कपड़ों के आने पर झिझक रहे थे, तभी होस्ट ने उनको मनाया और स्टेज पर बुलाया। इस पर john cena बोले कि मेल बॉडी मजाक नहीं है। जिसके बाद होस्ट ने उन्हें वो लिफाफा दिया जिसमें विनर्स का नाम था। जिम ने उस लिफाफा का उपयोग अपने प्राइवेट पार्ट को कवर करने के लिए किया। वह बचते बचते माइक पर पहुंचे और बोले, कॉस्ट्यूम। यह सुनकर सभी हंसने लगे। फिर वह बोले, ये बहुत जरूरी होता है और शायद आज सबसे ज्यादा जरूरत मुझे थी। इसके बाद जिम बोले कि वह अब लिफाफा नहीं खोल सकते। वह लिफाफा पकड़े खड़े रहे। होस्ट ने आकर नॉमिनीज का नाम अनाउंस किया। जिम के इस एक्ट पर पूरा हॉल ठहाकों से गूंज उठा। यूजर्स ने इस पर तरह तरह के कमेंट्स भी लिखे। एक ने लिखा, क्या john cena Oscars के स्टेज पर नेक्ड पहुंच गए, क्या ये क्रेजीनेस है? तो वहीं दूसरे ने लिखा, अब हम सबको मान लेना चाहिए कि john cena को अब ये सब होस्ट करना ही पड़ेगा, क्या हम इस बात से मूव ऑन कर पाएंगे? साथ ही आपको बता दें, ये घटना कोई नई नहीं है। इससे पहले भारत के कई स्टार्स ने भी ये किया है, जिसमें सबसे पहला नाम दर्ज होता है रणवीर सिंह का। उनकी न्यूड फोटोग्राफी भारत में एक विवादित मुद्दा बन चुका था, जिसके बाद भारत के बॉलीवुड स्टार विद्युत ने अपने जन्मदिन के मौके पर अपनी न्यूड फोटोज सोशल मीडिया पर शेयर की। बहरहाल इस तरह के फैशन के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट कर जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Painikhabar.